हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ कि आप सब अपने घर में सुरक्षित और सुखी पूर्वक होंगे। आ, दोस्तों, आज मैं आपके पास में एक बहुत ही अच्छी इंफॉर्मेशन लेके आई हूँ। जनरली हम लोग क्या करते हैं कि भगवान की जो मूर्तियाँ होती हैं वो दे, देवी देवताओं की मूर्तियों को हम घर में कहीं पे भी लगा देते हैं। तो इससे क्या होता है कि हमारी नकारात्मक ऊर्जा का वहाँ पे वास होने लगता है। ऐसा कहा जाता है कि वास्तुशास्त्र के हिसाब से घर में देवी देवताओं की मूर्ति ज़रूर लगानी चाहिए।
लेकिन क्रोधित मुद्रा में तांडव करते हुए शंकर भगवान जी की मूर्ति लगाने से घर की सकारात्मक ऊर्जा नष्ट हो जाती है।
लेकिन दोस्तों, मूर्ति को लगाने के भी कुछ रूल्स होते हैं, कुछ नियम होते हैं जिनका हमें ज़रूर पालन करना चाहिए। गलत तरीके से लगाई हुई मूर्ति भगवान की जीवन में पर, परेशानी का कारण बन सकती है। तो इसी से संबंधित आज का मेरा वीडियो है। मैं आपको दोस्तों ये बताऊँगी कि शंकर भगवान जी की कौन सी मूर्ति घर पे लगाएँ, किस डायरेक्शन में लगाएँ और और जो कौन सी मूर्ति उनके घर में लगाने से घर में लोगों के रिश्ते जो होते हैं वो मजबूत होते हैं। तो आइए आइए दोस्तों बिन, बिना देर किए हुए हम इस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। तो ऐसा कहा जाता है कि जिसमें भगवान शंकर रुद्र रूप में है, भगवान शंकर के रुद्र और सौम्य दो रूप होते हैं, तो हमें जो रुद्र रूप वाला है वो घर में उनकी तस्वीर नहीं लगानी चाहिए, क्योंकि उनका जो तांडव करता हुआ रूप है वो घर में लगाने से क्या होता है कि ये जो ऐसी तस्वीर जो होती है विनाश का प्रतीक होती है। भगवान शंकर की जो तस्वीर हमें घर में लगानी चाहिए उसमें माता पार्वती हो, बेटे गणेश हो, कार्तिकेय हो और भगवान शिव जी हो। ये काफ़ी शुभ मानी जाती है। इससे घर में कलेश नहीं होता है और घर के बच्चे आज्ञाकारी होते हैं। और साथ ही साथ चूँकि शिव भगवान जी कहाँ पे निवास करते हैं, ये कैलाश पर्वत पे उत्तर दिशा में निवास करते हैं। इस कारण शिव जी की मूर्ति या फोटो घर के उत्तरी दीवार पे लगानी चाहिए और उनकी जो मूर्ति है या उनकी जो फोटो है वो लगाना ये श्रेष्ठ माना जाता है। उत्तर दिशा में शिव जी की फोटो या मूर्ति ऐसी जगह पे लगानी चाहिए जहाँ घर में क्या होता है आते जाते लोगों की दृष्टि उन पर पड़ी रहे। इससे महादेव के दर्शन वो कर सकेंगे और इससे अब उनके आपसी रिश्तों में मजबूती बनी रहेगी। इसके साथ ही साथ हमें इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि जो हम उनकी मूर्ति लगाते हैं तो वो बिल्कुल साफ स्वच्छ जगह पे लगानी चाहिए, गंदगी घर में नहीं होनी चाहिए। इससे क्या होगा कि स्वच्छ जगह पे जो मूर्ति लगेगी या तस्वीर लगाएँगे तो वहाँ खुशी दिख रही है। और ऐसी मूर्ति लगाएँ जिसमें परिवार बहुत ही खुशनुमा दिखाई दे रहा है और नंदी पर विराजित शंकर भगवान जी हो या फिर ध्यान की मुद्रा की तस्वीर घर पे लगाने से वातावरण शांत और सौम्य रहता है। और इसमें क्या होता है कि इसके साथ ही साथ बच्चों में एकाग्रता होने की भावना भी बढ़ती है। खास बातों का हमें जो ध्यान रखना है कि तस्वीर को बिल्कुल स्वच्छ जगह पे लगाएँ, गंदगी बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, अन्यथा घर में दोष बढ़ जाते हैं और धन हानि की संभावना बनी रहती बनी रहती है। और जो शिव भगवान जी की जो खड़ी मुद्रा में जो तस्वीर होती है, कभी भी अपने घर या ऑफिस में नहीं लगाना चाहिए। और इसके साथ ही साथ अच्छे वैवाहिक जीवन के लिए भी शिव जी का जो सपरिवार है, उनकी फ़ोटो अपने घर में हमें लगानी चाहिए। तो ये कुछ बातें हैं जो मैंने आपके साथ शेयर की है और आशा करती हूँ कि मेरी वीडियो आज की आपको पसंद आएगी और बाबा भोलेनाथ की आप पर और आपके परिवार पे हमेशा दया बनी रहे। इसी उम्मीद के साथ में मैं अब अपनी वीडियो को समाप्त करती हूँ। Okay, good bye, have a nice day.